गुड मोरिंग एविवन, तोडे विए फ्लाइक चर्टरी नबर 23, ती ऑबजेक्ट, अब अबजेक्ट क्या है इसमें तो सबसे प्रेड़े, आप जो सेटर स्ट्रक्टर बगा देखे, इसमें ऑबजेक्ट क्या है, वो सबसे इंपोर्टन थे, इसका आपको यहां सोट फोर में ही अगरा है, S, B, O, प्रेड़े, S का में गोटा है, यहां पे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का में निक क्या सब्जेक्ट किसको कहते है, तो जो परसन, यह एक्षन, कोई भी एक्षन करते है, उसको कहते है, यहां पे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में रेसेंटनेंस में यहां पे यह चो एक्सन करता है, यह तो फॉर्स परसन, यानिकि इनमें, तो सभी जो भी यहां पे sentence के form में action करता है, उसको कहते हैं, सब्चेंगे, आप सब्चेंगे, आइप इस लोगा हम यूज़ कर सकते हैं, नी, यू, दे, इ, सी, इट, इस सभी प्रोनाव के form में starting में use करते हैं, उसे कहते हैं, सब्चेंगे, कहीं कहीं बार, आई के instead of, हमें use नहीं करता हैं, जैसे के return, या फिर वी के instead of हम use करते हैं, इचिल राम, राम, श्याम, तो यह सभी हो गए आपके सब्चेंगे, उसके बार आएगा word, उसे कहते हैं, यह यहां आपको sort formative है, s, n, o, तो s कारी नहीं है subject, v, यान की form, बहुत टू टैस्के होते हैं, primary और main form, और model auxiliary form, तो primary form किसी कहते हैं, तो हम use करते हैं sentence में, aim, please, are, was well, have is, sell will, यह सभी हैं, वो हमारे primary auxiliary work हैं, उसके अलागा भी हमारे sentence में main purpose होता है, main purpose के साथ, तो जो हम always use करते हैं, हमें play करना, watch, see, यान की देखना, पढ़ना, reading करना, playing करना, यह सभी हैं, वो हमारा main purpose है, जो action हम करते हैं, कोई नी कोई form है, okay, तो second होता है हमारे sentence के subject, उसके बाद बहुत, हम क्या, यहां पे I learn English, मैं क्या इलुन कर रहे हूं, तो English, तो यह हो गया हमारा object, यह हमारा object, यह हमारा जो कर जिसे हम कहते हैं, जो क्रियाम करते हैं, उसे कहते हैं, object, okay, तो यहां पे आपको दिया रहा है, the subject is, the sentence is the road of the accent, subject है, जो sentence में, क्या आता है, तो first में, यानि की करता की form में आपको डिस्क्रेट किया होता है, उसे कहते हैं यहां पे subject, the word that receives the accent done by the subject is called the object, जो भी subject ही, वो कोई ना कोई accent को receive करता है, उसे कहते object, जैसे कि यहां मैंने कौन सा accent receive किया, तो I learn, मेरी action क्या थी, तो English learn करने के मेरी action, तो जो भी subject के related, यहां पे कोई action की स्क्रेट किया होता है, तो उसे कहते हैं यहां पे object, all sentences do not be conscious, यहां पे कहीं कहीं बार ऐसा होता है, कि कहीं कहीं sentence ऐसे होते हैं, जिसमें object नही ने दिये गए होते हैं, if the sentence has an object, the verb is transitism, जो आपके sentence में object दिया कोया होता है, तो आपका work, transitism होता है, If the verb is not an object, it is an in-transist. आपको यहाम सेंटरस में object नहीं दिया करें होता है, तो आपका verb होता है in-transist. टोनमे difference. तो फर्स्ट की आप सेंटरस चप्छे ले प्रशित के जो आपकी भूप्य दी गही हमें आपके. कर दो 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 कर पूण के पूँप किर्पी बाखी विखेश्यक मतर् उष्टी प्रिंस को गिया है तया हैउ सबस्ट को पूद'Mant दुछ आ है नते आफन आ को पूपまぁ को रहे हैं सब्चेक कोंशा वुहरा या प्का क्वथेगे दी बीकिर्फ ते भूसचार मतर् इस चेप्टर में आपको तीनों जो हमारे फोर में वो करता हो ने चाहिए, इसमें सब्चेक्ट, उनसा वर्ब, उनसा और अब्चेक्ट, नीचे आपको जो टेबल दी आप रहा है, इसमें आपको अलग-अलग टेबल में फाइंड करना है, इसमें सब्चेक्ट वे, वर्ब और object है, वो sentence मैं साब तो दिखना है पूस यह है, इत्रका देना है, तो यह हो गए उसकी action तो इसको के लिए हम work किसको? तो किसको दिया हम इती प्रेंस को? प्रेंस को इती प्रेंस को इती प्रेंस को इती प्रेंस को ही उसके बाद, you can get the object in your sentence by asking the question whom and what after the word यहाँ एको बाद रहा है कि आपको object कम मिलता है तो जब आप whom यापी words दे question करते हैं तो उसके answer में आपको यह जो object है वो मिलना है 4th sentence structure जो आपने भी देखी कि a sentence which has a subject plus verb plus object is saying to have the SVO structure यहाँ पे आपको कार रहा है कि जो आप subject, verb और object कीते हैं उससे हम केते हैं SVO structure सोट में क्या रहते हैं SVO जिसके हमें sentence structure इसली याद रहता है SVO का मिलनके यहाँ पे आपको word table में लाया है subject plus verb plus object The first sentence means the children open fair books Children है वो books open कर रहे हैं The children है आपका subject की state क्या है यहाँ पे open है वो work है और third day वर आपको दिया रहे है their books वो क्या open कर रहे हैं तो जो बुश्ट वो क्यों की object है Second sentence आपको दिया है The flowers are destroying the villages तो the flowers हो है subject are destroying है तो are है वो आपका primary auxiliary verb और destroying है वो आपका main problem है तो are destroying किस को मुने फ्लर्टी वोचे से क्या destroy हो है तो पूरा villages दी villages तो यह है अचे है and last में है the lady head inform the police तो first the lady subject head form तो वो है उसमें head है वो है अपका primary auxiliary और second है main problem inform तो उसका नहां पे inform दूज़ा है क्योंकि यह present past perfect tense sentence अपका object इसमें आपको यह जो three form है उसके related आपको exercise डीड़ जिसको आपको table में define करके अदल अदल आपको district करना है exercise की note here instruction आपके rewrite the following sentences in the column below dividing then to subject word and object यहां आपको column डीड़ीड नीचे उसमें आपको divide करना है कोई सा subject है word कोई सा है और object कोई सा है तो first sentence से हमें आपको लिखना की इसाथ भी subject रूठ यहां शाथ इसाथ रूठ रूठ वे रूठ यूठ रूठ रूठ रूष रूट रूण है इना पर गेट गेट सचेट क्या ऐसा करते हैं लिक किसके साथ तॉपने वो के साथ यानिकी बच्चे के साथ तो इस पोस वो वैया अबजेट सेक्ट सेंट जैंट इस आपका लोब है और तो इस पोस्चेट के साथ इस पोस्चेट के साथ इस दी इच तूरिस्ट यानिकी जो पैसे वाले जो तूरिस्ट है भो तो फोस्चेट के इस पोस्चेट के इस तूरिस्ट उस ने किया किया, बट किया यानि की, बाई, ना पार्स्टेंस मुचलता है, what, क्या ग्रोप किया क्या चिली है था, the gives, तो gives यहाँ पे अब जाए, थार्स्टेंस, the guest must was there on basis, guest को क्या करनी चाहिए, on basis है, वो must was, यही कंपसरी was करनी चाहिए, तो first है आपना subject, इसमें, the guest, जिसकी sentence में बार की जाए है, उसको हम subject के form में describe करते है, the guest, must and was, इसमें आपने फ्रे आपने two verb भी एक रहे, कुल साथ first must है, वो है model auxiliary अगर, और उसके साथ use किया गया है main verb, वो है was, was, तो वो ग्रेक रहे है अगर, most was, object, धायर और इसमें, पुर संथ प्रिमिनिस्टर विसिते थी पूर्टकालिटिस प्रिमिनिस्टर प्रिमिनिस्टर एंग उसके एफसले है प्रिमोर्ग में विजिते पास्ने सलसेटेंसे, तिसके विजिते परेहें दुगो लोगा लेपिस्की, दुगो ग्रा का अबचे. ने जो बाषी मेरें परेहें. करना ही है, a speech, यह जो speech है, जो हम बोलते हैं, उसके क्या देखे हैं, जब फॉंक्सन क्यासा होता है, उसमें, speech, ready करते हैं, उसको क्या देखे हैं, speech. जो someone हो गया है, पे subject, इसमें person का नहीं नहीं दिया दा है, यह वो ऐसा person है, इसके लिए उसके आदा है, someone, made, a speech. मेरी यार्वे, मेरी का क्या है, past tense हो जादा हैं, और object यार्व की, speech. Sixth sentence, the boys were playing football, boys है वो, football देखे हैं, तो first subject है यार्वे, the boys, इसमें भी two words दिये गए यार्वे, जो to be का past tense का नहीं वो, वोस यार्वे, वोईस है, इसके लिए रहे हैं, इसके लिए रहे हैं, तो वो हो गया, primary auxiliary, and play, उसके साथ ing, तो ये continuous past tense का sentence हो गया. तो, वार्वे वो बिर्वे वनवे वर्वर, ओर football येगे और चेए, आफचेके. The boys, वार्वेस, वार्वेह, वेर्वें, वोगे़, वर्वेर्व, एं लास्ट, क्या बिल के रहे हैं तो, football object. seven sentence and last the girl guides have baked cakes the girl has guide करने है किसके लिए guide करती है have baked cakes तो जो baked कुई है cake उसके लिए तो the girl guides वह है यहां के subject have plus pack तो have होगा प्राइमरी उसके लिए एंडिलिक प्रेंग वर्ब दोनों के वर्ब आपके और क्या करती है वो तो cakes cakes होगा है यहां पे आपका अप्चे तो यह थी आपकी SPO structure यहांने की समझे for an object का हमें बता होना जाएं तभी हम sentence है वोटीक से दिख्शक के यहां अचोई इस जो चैप्टल है इस अप्चेप्टल का complete होगा झाल